दोस्तों welcome करता हूँ jazbaatonkajahaan वेद जावेद अख्तर, और आप सुनना शुरू कर चुके हैं sherlock holmes की एक नई कहानी विस्टेरिया लॉज। और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी करते चलिए ताकि आने वाली कहानी आपको टाइम पर मिल पाए। तो चलिए जल्दी से नई कहानी शुरू करते हैं। लेकिन स्कॉट एक्सलेस को विस्टेरिया लॉज में इनवाइट करना और उसे बुलाना बिल्कुल बेवजह नहीं लगता। क्या वजह हो सकती है? हो सकता है उसे वैसे ही नई दोस्ती के चाव में बुला लिया हो। हम इस सारे मामले की एक एक कड़ी को जोड़ते हुए चलते हैं। वह नौजवान स्पेनिश गार्सिया और स्कॉट एक्सलेंस की इस अचानक दोस्ती के पीछे कोई ना कोई कारण होना चाहिए। वह गार्सिया था जिसने दोस्ती की तरफ तेजी से कदम बढ़ाए। उसने ही स्कॉट एक्सलेस से मुलाकात के अगले ही दिन संबंध स्थापित किया, जो कि लंदन के दूसरे कोने में रहता है। उसके बाद उसने उसे ईशर आने की दावत भी दे दी और उसे स्कॉट ने मंजूर भी कर लिया। सवाल पैदा होता है कि वह स्कॉट से क्या चाहता था, स्कॉट से उसका कौन सा मतलब निकलता था। अब मुझे तो इस आदमी में कोई खास बात नजर नहीं आती। कोई हाजिर जवाब किस्म का मजाकिया आदमी भी नहीं है जिसमें गप्पे मारने में आनंद आता हो। फिर गार्सिया को अपने जानने वाले आदमियों के मुकाबले में इस आदमी के अंदर क्या खास बात नजर आई जो उसके मकसद को पूरा कर सकती थी। सोचने वाली बात यह है कि उस आदमी में ऐसी क्या खूबी नजर आई गार्सिया को जो उसने इसे ही चुना। मुझे एक खूबी नजर आती है और वो ये है कि स्कॉट एक इज्जतदार ट्रेडिशनल ढंग का अंग्रेज है। ऐसा अंग्रेज जिसकी बात को दूसरे अंग्रेज पूरी तरह सुनने के लिए मजबूर हों। मेरा भरोसा है कि गार्सिया उसे किसी घटना का चश्मदीद गवाह बनाना चाहता था, ताकि जब वह उस घटना को दूसरों के सामने सुनाए तो वह उस पर भरोसा करें। तुमने खुद अपनी आंखों से देखा है कि दोनों इंस्पेक्टरों में किसी ने भी उसके बयान सुनने के बाद उससे सवाल जवाब करने की तकलीफ नहीं की, है ना ताज्जुब वाली बात। लेकिन वो उसे किस घटना का चश्मदीद गवाह बनाना चाहता था, इसका तो पता लगाना पड़ेगा, क्योंकि जो हालात सामने आए हैं उससे तो लगता है कि सारी घटनाक्रम ही किसी दूसरी दिशा में मुड़ गई। अभी तक मुझे जो कुछ समझ में आया मैंने बता दिया। ऐसा तो नहीं कि गार्सिया अपने किसी अपराध के लिए स्कॉट को गवाह बनाना चाहता था? क्या बात है वॉटसन, तुमने तो कमाल कर दिया। मुझे लगता है शायद ऐसा ही हुआ होगा। बातचीत करने से दिमाग खुलता है। चलो हम ऐसा सोचते हैं कि विस्टेरिया लॉज में षड्यंत्रकारियों का अड्डा था। हम मान लेते हैं जो कुछ भी वहां होना था वह एक बजे से पहले होना था।
यह पूरी तरह से संभव है कि घड़ी की सुइयों को आगे पीछे करके उन्होंने स्कॉट को उस वक्त से पहले ही सोने के लिए भेज दिया जो वक्त वह समझ रहा था। इसलिए इस बात की पूरी संभावना है कि जब गार्सिया उसके कमरे में गया और स्कॉट यह समझ रहा था कि तब एक बजा है, हो सकता है उस वक्त बारह ही बजे हों। अब अगर गार्सिया जो करना चाहता था उसे करके सफलतापूर्वक वापस आ जाता, तय समय की सीमा रेखा के अंदर अंदर। बाद में अगर उस पर किसी तरह का कोई आरोप भी लगाया जाता तो वह स्कॉट एक्सलेस की गवाही की मदद से उस आरोप का जोरदार शब्दों में विरोध करते हुए कहता कि उस समय वह मुलजिम के साथ उसके घर पर मौजूद था। गार्सिया का इरादा था कि अगर वह अपने अपराध से किसी कानूनी मामले में फंसा तो स्कॉट को अपने बचाव में तुरुप के पत्ते की तरह इस्तेमाल कर लेगा। ये बात तो तुम्हारी सही लगती है, मेरी समझ में भी आ गई, लेकिन उसके नौकरों के भागने के बारे में क्या विचार है? मेरे पास अभी इस मामले से जुड़े पूरे सबूत मौजूद नहीं हैं, इसलिए इस बारे में अभी पूरी तरह से कुछ नहीं कह सकता। लेकिन तुम जिस ढंग से अभी तक हासिल जानकारी को अपने अनुमानों के इर्द गिर्द घुमाने की कोशिश कर रहे हो, उसके बारे में मैं समझता हूं कि मामले के तह तक पहुंचने का वह तरीका एकदम गलत है। हो सकता है, लेकिन वह संदेश जो आया उसके बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? पहले हमें उस संदेश की शब्दावली को देखना होगा जो इस तरह है: हमारे अपने रंग, हरा सफेद। ऐसा लगता है कि जैसे किसी प्रतियोगिता की तरफ इशारा है। हरा खुला, सफेद बंद। जाहिर है ये किसी किस्म का संकेत है। मुख्य सीढ़ियां, पहला गलियारा, सातवां दाएं, हरी बनात। इन शब्दों के सार से मालूम होता है कि गुप्त रूप से मिलने के लिए कहा जा रहा है, और ये मुलाकात निश्चित रूप से काफी खतरनाक भी है। नहीं तो संदेश के आखिर में यह ना लिखा होता कि प्रभु रक्षा करें। जाहिर है कि काफी खतरनाक मामला है। हो सकता है कि इस सारे मामले की जड़ में अपनी पत्नी की बेवफाई से क्रोधित कोई पति ही निकले। इस मामले में ये डी अक्षर शायद हमें कुछ रास्ता दिखा सके। वह आदमी स्पेनिश था। मेरा ख्याल है कि डी से डोलोरस बनता है, क्योंकि स्पेन में औरतों का ये नाम रखना काफी सामान्य बात है। Good Watson, very good. तुमने अपने दिमाग के घोड़े तो खूब दौड़ाए, मगर गलत दिशा में दौड़ाए, क्योंकि कोई भी स्पेनिश अगर किसी दूसरे स्पेनिश को कुछ लिखेगा तो वो स्पेनिश भाषा में ही लिखेगा। इस संदेश को जिसने भी लिखा है वह जरूर अंग्रेज है। वैसे इस मामले पर और माथापच्ची करते रहने से कोई फायदा नहीं। मेरा ख्याल है हमें तब तक आराम से बैठना चाहिए जब तक कि इंस्पेक्टर बेनेस हमें लेने के लिए नहीं आ जाता। इंस्पेक्टर बेनेस के आने से पहले ही होम्स के भेजे हुए टेलीग्राम का जवाब आ गया।
उसे पढ़ने के बाद होम्स उसे अपनी नोटबुक में रखने ही जा रहा था कि उसकी नज़र मेरी आशापूर्ण चेहरे पर पड़ी और उसने एक खिलखिलाती हुई हंसी के साथ उसे मेरी तरफ फेंक दिया। हम हाई प्रोफाइल समाज में दाखिल होने जा रहे हैं, वह बोला। उस टेलीग्राम में कुछ लोगों के नाम पते की लिस्ट थी। Lord Herringby, the Dingle, Sir George Folliot, Oakshott Towers, Mister Hines, JP Purdy Place, Mister James Baker Williams, Forton Old Hall, Mister Henderson High Gable, Reverend Joshua Stone, Nether Walsing. अपने काम करने के एरिया को छोटा रखने का यह सबसे आसान तरीका है, होम्स ने कहा। मुझे यकीन है कि तरीके से काम करने वाला इंस्पेक्टर बेनिस भी इसी से मिलता जुलता कोई तरीका अपनाएगा। मैं कुछ समझा नहीं। सुनो मेरे प्यारे दोस्त, हम इस नतीजे पर तो पहुंच ही चुके हैं कि डिनर के दौरान जो संदेश गार्सिया को मिला था वह किसी गुप्त मुलाकात से संबंधित था। अब अगर उस संदेश के मुताबिक किसी से गुप्त रूप से मिलने के लिए जाना था तो उसके लिए मुख्य सीढ़ियां चढ़कर एक गलियारे में पहुंचना था। गलियारे में पहुंचने के बाद सातवां दरवाज़ा तलाशना था। इन सब बातों से यह अनुमान तो आसानी से लगाया जा सकता है कि यह कोई बहुत बड़ा मकान या इमारत होनी चाहिए। इसके साथ ही यह अनुमान लगाना भी कोई ख़ास मुश्किल नहीं है कि वह मकान ऑक्सफोर्ड से ज़्यादा दूर नहीं होना चाहिए, क्योंकि गार्सिया उसकी तरफ पैदल ही जा रहा था और जो तथ्य इस समय हमारे सामने हैं उनके मुताबिक उसे एक निश्चित समय के बीच विस्टेरिया लॉज लौटकर आना था और वह समय शायद एक बजे तक का था। अब चूंकि ऑक्सफोर्ड के आसपास बड़े मकान और इमारतें ज़्यादा होनी चाहिए, तो मैंने एक सीधा तरीका चुना कि उस इलाके के जिस दलाल का जिक्र स्कॉट एक्सलेस ने किया था उसे एक तार भेजा जाए और उससे जवाब में एक लिस्ट मांग ली जाए। हमारी उस उलझी हुई समस्या का दूसरा छोर इन्हीं लोगों के बीच कहीं छुपा हुआ है। बहरहाल हम लोग उसी दिन शाम छह बजे से पहले ईशर के खूबसूरत गांव सर्रे में इंस्पेक्टर बेनस के साथ पहुंच गए थे। होम्स और मैं अपना आवश्यक सामान साथ ले आए थे क्योंकि रात को वहां ठहरना ही था, इसलिए हमने बुल नाम की एक सराय में आरामदेह कमरे लिए और उसमें अपना सामान रखकर हम इंस्पेक्टर बेनेस के साथ विस्टेरिया लॉज का मुआयना करने के लिए चल दिए। वह मार्च के महीने की एक ठंडी और अंधेरी सी शाम थी। ठंडी हवा के साथ हल्की बारिश की बौछार हमारे चेहरे पर पड़ रही थी। मौसम उस निर्जन से इलाके से पूरी तरह मेल खा रहा था जिससे हमारी सड़क गुजर रही थी और हमें अपने लक्ष्य की ओर ले जा रही थी। कुछ मील के सफ़र के बाद हम एक बड़े से लकड़ी के गेट के पास पहुंच गए, जिसके पार पेड़ों के बीच से गुजरता हुआ एक वीरान सा रास्ता था।
उस घुमावदार रास्ते से होते हुए हम उस अंधेरी इमारत के सामने पहुँच गए, जो भूरे रंग के आसमान के नीचे बिल्कुल काली नज़र आ रही थी। बाएँ दरवाजे के पास की सामने वाली खिड़की से एक बहुत ही कमज़ोर और थरथराती हुई सी रोशनी की किरण झांक रही थी। यहाँ एक सिपाही तैनात है, बेनिस ने बताया। मैं खिड़की को खटखटाता हूँ। वो घास वाली ज़मीन के टुकड़े पर से होता हुआ खिड़की के पास पहुँचा और उसने अपने हाथ से खटखटाया। मैंने देखा कि धुंधले शीशे के पास किसी आदमी की हल्की सी आकृति कुर्सी से उछलकर खड़ी हो गई, जो आग के नज़दीक रखी थी। उसके साथ ही किसी की तेज चीख अंदर से बाहर आती सुनाई दी। अगले ही क्षण एक डरे हुए से सफ़ेद चेहरे और हाँफते हुए से पुलिसमैन ने दरवाज़ा खोला, जिसके कांपते हुए हाथ में एक मोमबत्ती डोल सी रही थी। क्या बात है वॉल्टर्स, इतना डर क्यों रहे हो? बेनेज ने तेज स्वर में पूछा। सिपाही ने अपने माथे का पसीना पूछा और राहत की एक लंबी सांस ली। अच्छा हुआ सर आप आ गए, वह थरथराते हुए स्वर में बोला। शाम ढल चुकी है और रात का अंधेरा उतर आया है। मैं अब और ज़्यादा बर्दाश्त नहीं कर सकता। लगता है मुझमें अब पहले जैसी हिम्मत नहीं रही है सर। क्या दरवाज़ा खोलने के लिए भी कुछ ज़्यादा हिम्मत की ज़रूरत होती है? वो वो बात यह है सर कि इस सुनसान मकान में मैं अकेला हूँ और एकदम तन्हा। किचन की वह गड़बड़, और जब इस मनहूस सी खामोशी में आपने खिड़की पर दस्तक दी तो मैंने समझा कि वह फिर आ गया। क्या बक रहे हो? कौन फिर आ गया? क्या था खिड़की पर और कब? पता नहीं कौन शैतान था। खिड़की पर था सर। तकरीबन घंटे भर पहले की बात है सर। मैं कुर्सी पर बैठा पढ़ रहा था। शाम की रोशनी भी बराबर कम होती जा रही थी। न जाने क्यों मैंने अचानक नज़रें उठाई, तभी मुझे दिखाई दिया कि मुझे कोई खिड़की के निचले शीशे में से घूर रहा है। हे भगवान सर, कितना भयानक चेहरा था वह। मैं सपने में भी देखकर डरता हूँ। छी छी वॉल्टर्स, एक पुलिसमैन होकर तुम ऐसी बेहुदा बातें करते हो। जानता हूँ सर, जानता हूँ, मुझे ऐसी कायरतापूर्ण बातें नहीं करनी चाहिए, लेकिन आपसे झूठ भी नहीं बोलूँगा। उस चेहरे ने मुझे अंदर तक हिलाकर रख दिया। न वो काला था न सफ़ेद, बस अब क्या बताऊँ कि वह किस रंग का था। बहुत ही अजीब सा रंग था उसका, मिट्टी जैसा जिसमें थोड़ा सा दूध मिला दिया गया हो। और फिर वो कितना बड़ा था, आपके चेहरे से भी ज़्यादा। और आँखें, बस क्या बताऊँ, ये बड़ी बड़ी भयानक आँखें जिनसे वो मुझे घूर रहा था। अपने भेड़िए जैसे पहने दांतों वाले मुँह को उसने ऐसे फाड़ रखा था जैसे मुझे कच्चा ही चबा जाएगा। मैं आपसे सच कहता हूँ सर, डर के मारे मेरा दम सूख गया था, सांस भी नहीं ले सका था। और जब तक वह चेहरा खिड़की पर से हट नहीं गया तब तक मुझमें अपनी जगह से हिलने की हिम्मत भी नहीं हुई। और जब वो वहाँ से सरक कर चला गया तो मैं अपनी जगह से हिला।
हिम्मत करके बाहर आया, आसपास की झाड़ियों में घूम फिर कर देखा, पर भगवान का लाख लाख शुक्र है कि वो कहीं दिखाई नहीं दिया। अगर मुझे ये मालूम ना होता कि तुम एक भले और सज्जन आदमी हो वॉल्टर्स, तो अभी मैंने तुम्हारे खिलाफ एक्शन ले लिया होता। अगर एक बार शैतान सामने भी आ जाए तो ड्यूटी पर तैनात पुलिसमैन को इस बात के लिए भगवान का शुक्र अदा करने की कोई ज़रूरत नहीं है कि वह उसे पकड़ नहीं सका। कहीं ऐसा तो नहीं कि यहाँ के अकेलेपन से तुम इतना डर गए हो कि तुम्हें अजीब किस्म के डरावने नज़ारे नजर आने लगे हैं। इस बात का फैसला तो अभी हो जाता है, sherlock holmes ने अपनी जेब से एक छोटी सी टॉर्च निकालते हुए कहा और फिर घास के मैदान का निरीक्षण करने के बाद बोला, कोई तो यहाँ जरूर था जिसने शायद बारह नंबर का जूता पहना था, और अगर उसका शरीर उसके पैर के अनुपात के मुताबिक होगा तो वह निश्चित रूप से कोई दैत्य ही था। फिर वो कहाँ गया? लगता है वो उधर की झाड़ियों में से होता हुआ सड़क की तरफ निकल गया। इंस्पेक्टर ने गंभीर और विचार करने वाली मुद्रा के साथ कहा, वह चाहे कोई भी था और चाहे किसी भी इरादे से यहाँ आया था, मगर फिलहाल यहाँ से जा चुका है, इसलिए उसके बारे में कोई बात करने से कोई फायदा नहीं, क्योंकि अभी हमें और भी ज़रूरी काम करने हैं। अब मिस्टर होम्स, अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं आपको मकान का मुआयना करा दूं। कई कमरों और बेडरूमों की जांच करने के बावजूद भी कोई ख़ास सूत्र हासिल ना हुआ। जाहिर था कि किराएदार अपने साथ कोई ख़ास सामान नहीं लाए थे। उन्होंने पूरा मकान फर्नीचर और ज़रूरत की हर छोटी मोटी चीज़ के साथ किराए पर लिया था। ये ज़रूर है कि किराएदार अपने पीछे कपड़े छोड़ गए थे जिन पर Marks and company High Holborn की स्टैंप लगी थी। इंस्पेक्टर बेनिस ने पहले ही तहकीकात करके मालूम कर लिया था कि वे अपने इस ग्राहक के बारे में इससे ज़्यादा कुछ नहीं जानते कि उसने नगद पैसा देकर माल खरीदा था। इसके अलावा तंबाकू के पाइप, कुछ उपन्यास जिसमें से दो स्पेनिश भाषा में थे, एक पुराना सा रिवॉल्वर और एक गिटार किराएदार की निजी संपत्ति के रूप में वहां पड़े थे। मैं पहले ही यहाँ चेक कर चुका था और जानता था कि यहाँ कुछ नहीं मिलने वाला, लेकिन फिर भी एक नज़र आपको दिखा लेना मैं ज़रूरी समझता था, बेनिस ने कहा, जो मोमबत्ती हाथ में लिए हुए उन लोगों के साथ कमरों में घूमता रहा था। लेकिन अब मिस्टर होम्स, मैं चाहूँगा कि आप मेरे साथ चलकर एक नज़र किचन को भी देख लीजिए। यह मकान की पिछली साइड में बना हुआ एक अंधेरे से भरा कमरा था जिसकी छत ऊंची थी। उसके एक कोने में घास का गद्दा बिछा हुआ था। जाहिर था कि रसोइया उस पर सोता होगा। किचन टेबल पर झूठे बर्तनों का ढेर लगा हुआ था, जिनमें वे प्लेटें भी शामिल थीं जिनका सामान पूरी तरह से नहीं खाया गया था। जाहिर था कि वह पिछली रात के डिनर की यादगार के रूप में वहां पड़ी थीं। इसे देखिए, बेनिस ने कहा, ये क्या है? और अपनी मोमबत्ती की रोशनी का आश्चर्यजनक वस्तु पर डाली जो कि एक अलमारी के पीछे खड़ी थी।
वह ऐसी मुड़ी तुड़ी सूखी और मुरझाई सी आकृति थी कि यह पता लगाना मुश्किल था कि वह क्या है अथवा क्या चीज़ रही होगी। एक बार तो मुझे ऐसा लगा, एक बार तो मुझे ऐसा लगा कि कहीं वह काले चमड़े जैसी चीज़ किसी बौने की लाश तो नहीं, या फिर किसी नीग्रो बच्चे के शरीर को मिस्र की प्राचीन ममियों की तरह कोई मसाला लगाकर सुरक्षित रखा गया हो। फिर मुझे लगा कि यह किसी बंदर की लाश भी हो सकती है। बहरहाल मैं किसी नतीजे पर नहीं पहुँच सका और संदेह के झूले में झूलता हुआ सोचता रहा कि यह आदमी है या जानवर। उसके बीच में एक डबल डोरी सी लिपटी हुई थी जिसमें सफ़ेद सीप के टुकड़े लगे हुए थे। बहुत खूब, very interesting, very very interesting, Holmes ने उस भयानक से अवशेष को बहुत गौर के साथ देखते हुए कहा। इसके अलावा और भी कुछ है? खामोशी के साथ बेनेस हमें सिंक के पास ले गया और उसने अपनी मोमबत्ती को आगे कर दिया। उसमें किसी बड़े से सफ़ेद पक्षी के अंग पड़े हुए थे जिन्हें बड़ी बेरहमी के साथ नोचा गया था, क्योंकि उन पर अभी भी पर लगे हुए थे और हर तरफ बिखरे हुए भी थे। होम्स ने कटे हुए सिर के साथ लंबी कलगी की ओर इशारा किया। जाहिर है कि सफ़ेद मुर्गा है, वह बोला। ये तो बहुत ही जिज्ञासापूर्ण और दिलचस्प केस बनता जा रहा है। लेकिन इंस्पेक्टर बेनेस ने अंत में हमें एक और भयानक रूप से विभत्स वस्तु दिखाई। उसने सिंक के नीचे से एक जस्ते का घड़ा निकाला जिसमें काफी मात्रा में खून था। उसके बाद उसने लकड़ी के बर्तन में से कुछ जली हुई हड्डियां निकाली। यहाँ कुछ काटा भी गया है और कुछ जलाया भी गया है, वह बोला। हमने इन्हें राख में से निकाला है। सुबह भी डॉक्टर हमारे साथ था, उसने बताया कि यह किसी आदमी के अवशेष नहीं है। होम्स मुस्कुराया और उसने अपने हाथ आपस में रगड़े। तुम बधाई के पात्र हो इंस्पेक्टर कि तुम एक ऐसे शानदार और अनोखे केस पर काम कर रहे हो, और मुझे ये कहने में कोई हिचक नहीं कि तुम काफी प्रतिभाशाली भी हो। इंस्पेक्टर बेनेस की छोटी छोटी आंखें खुशी से चमक उठीं। हैं? आप ठीक कह रहे हैं मिस्टर होम्स, वह बोला, लेकिन इस देहाती माहौल में प्रतिभा बेकार होकर रह जाती है। फिर भी मैं समझता हूं कि इस तरह का केस आदमी को अपनी प्रतिभा दिखाने का मौका तो देता है, और मैं इस मौके का पूरा फायदा उठाने की कोशिश कर रहा हूं। वैसे आपके ख्याल में हड्डियां किसकी हो सकती हैं? मेरे ख्याल में तो ये कोई भेड़ है या शायद मेमना, और ये मुर्गा। फिलहाल तो यही कहा जा सकता है कि सब कुछ अद्भुत है। अद्भुत तो है ही जनाब। एक बात तो खैर साबित हो जाती है कि इस घर में कुछ अजीब लोग रहते थे जिनकी हरकतें भी अजीब थी।
उनमें से एक तो मारा गया। अब सोचना यह है कि क्या उसके नौकरों ने उसका पीछा किया और उसे मार डाला? अगर ऐसा हुआ है तो उन्हें पकड़ना होगा। इसके लिए वैसे तो मैंने हर रास्ते की निगरानी शुरू करवा दी है, मगर फिर भी मैं इस सारे मामले को दूसरे ढंग से सोच रहा हूँ। यानी तुम्हारे पास कोई और थ्योरी है? है तो सही मिस्टर होम्स, लेकिन मैं उसे बताऊंगा नहीं, क्योंकि उस पर मैं खुद अकेला अपने ढंग से काम करना चाहता हूँ। बुरा मत मानिए मिस्टर होम्स, लेकिन आप तो अपना बहुत नाम कमा चुके, मुझे भी अपना नाम करना है। इसलिए मैं इस केस को आपकी सहायता के बिना अकेला ही हल करना चाहता हूँ, ताकि बाद में मैं सीना ठोक कर कह सकूं कि इसे मैंने अकेले अपने बुद्धि बल से हल किया। होम्स निश्चलता के साथ हंसा। ये तो बहुत अच्छी बात है इंस्पेक्टर, वह बोला। तुम अपने रास्ते चलो और मैं अपने रास्ते चलता हूँ, लेकिन फिर भी अगर कभी तुम्हें मेरी ज़रूरत महसूस हो तो तुम बेझिझक मेरे पास आ सकते हो। मेरा ख्याल है मुझे इस घर में जो कुछ देखना था वह सब देख लिया। अब मैं अपने समय का कहीं और सदुपयोग करने के लिए तुमसे विदा लेता हूँ इंस्पेक्टर। Good luck. हम लोग सराय लौट आए। मेरा ख्याल था कि sherlock holmes अब इस केस को फटाफट हल कर देगा और फिर मुझे विस्तार से इस बारे में सब कुछ बताएगा। मुझे उस मौके का इंतज़ार था, लिहाजा मैं इंतज़ार करने लगा और इंतज़ार ही करता रह गया। दिन पर दिन बीतते चले गए और मेरे दोस्त ने अगला कोई कदम नहीं उठाया। एक सुबह वह शहर ज़रूर गया और उसकी बातों से मुझे इतना आभास भी मिला कि वह ब्रिटिश म्यूजियम में गया था। इसके अलावा और कुछ नहीं। बस यह काम करने के अलावा उसने और कुछ नहीं किया। या तो खाली बैठा हुआ सोचता रहा, या अकेला ही लंबी सैर पर निकल जाता, या फिर कुछ गांव वालों से गप्पे मारता रहता, जिनसे उसने इन दिनों जान पहचान पैदा कर ली थी। मेरा ख्याल है वॉटसन कि देहात में एक हफ्ते का समय बिताना तुम्हारे लिए काफ़ी लाभदायक साबित होगा। एक दिन उसने कहा, प्रकृति के बीच रहकर फूल पौधों को देखना कितना अच्छा लगता है। एक खुरपा, एक टीन का डिब्बा और पेड़ पौधों से संबंधित किताब लेकर अगर वहां घूमा जाए तो बहुत सी ज्ञान को बढ़ाने वाली जानकारी हासिल की जा सकती है। मैं तो नहीं, लेकिन वह इन सब चीज़ों के साथ देहात के जंगल में घूमने के लिए निकल जाता। मगर शाम को जब वह लौटता तो उसके पौधों और पत्तों की बुरी स्थिति देखकर हंसी आती। बीच बीच में घूमते फिरते इंस्पेक्टर बेनेट से भी मुलाकात हो जाती। जब वह मेरे दोस्त का अभिवादन करता तो उसके चेहरे पर एक मुस्कुराहट होती और आंखों में अजीब सी चमक।
केस के बारे में वह बहुत ही कम बातें करता। उन कम बातों से भी हमें इस बात का अंदाज़ा हो जाता कि वह अपनी प्रगति से असंतुष्ट नहीं है और अपनी सफलता का पूरा भरोसा है। मुझे यह मानने में कोई ऐतराज़ नहीं कि उस समय मैं आश्चर्य से उछल पड़ा जब हत्या के पाँच दिन बाद एक सुबह मैंने अखबार में बड़े बड़े अक्षरों के साथ छपी हुई यह खबर देखी। ऑक्शॉट हत्याकांड का रहस्य सुलझा, संदिग्ध हत्यारा गिरफ्तार। मैंने हेडलाइन पढ़कर सुनाई तो होम्स एकदम इस तरह से उछला जैसे कुर्सी ने अचानक उसे काट खाया हो। क्या कहा? वे चिल्लाया। तुम्हारा कहीं मतलब ये तो नहीं कि बेनेस ने उसे पकड़ लिया है? लगता तो ऐसा ही है। कहते हुए मैंने आगे की खबर पढ़नी शुरू की। ईशर और उसके आसपास के इलाके में उस समय सनसनी सी दौड़ गई जब यह मालूम हुआ कल देर रात गए ऑक्शॉट हत्याकांड से संबंधित एक गिरफ्तारी की गई। ये याद ही होगा कि विस्टेरिया लॉज के मिस्टर गार्सिया की लाश ऑक्शॉट कॉमन के इलाके में पाई गई थी। उसे बड़ी बेदर्दी से मारा गया था। उसी रात मृतक का नौकर और रसोईया भी गायब हो गए, जिससे अनुमान लगाया जाता है कि उनकी भी इस अपराध में हिस्सेदारी थी। हालांकि इस खबर की सच्चाई का अभी तक कोई सबूत नहीं मिला, लेकिन ऐसा सुना जाता है कि मृतक अपने घर में कुछ कीमती सामान रखता था और उसे चुराने के उद्देश्य से ही अपराध किया गया। इंस्पेक्टर बेनिस को इस बात का पक्का यकीन था कि अपराधी कहीं दूर भागकर नहीं गए हैं और आसपास ही कहीं छुपे हैं। लिहाजा उसने तलाश जारी रखी और आखिरकार उसकी मेहनत रंग लाई, क्योंकि दैत्याकार व्यक्ति का हुलिया इस मामले में विशेष महत्व रखता था कि उसकी आकृति नीग्रो लोगों से मिलती जुलती थी। एक बार पहले भी कांस्टेबल वॉल्टर के हाथ से बचकर निकल गया था, जब उसने अपराध के बाद भी विस्टेरिया लॉज के पास आने की हिम्मत की थी। इंस्पेक्टर बेनिस का अनुमान था कि इस व्यक्ति का दोबारा उस जगह आना किसी मतलब से खाली नहीं हो सकता। उसे इस बात का भी भरोसा था कि वह दोबारा आएगा, इसलिए उसने ऐसा दिखावा किया कि जैसे लॉज खाली पड़ी है, लेकिन वास्तव में उसके आदमी आसपास की झाड़ियों में छुपे हुए थे। चाल कामयाब रही और पिछली रात जबरदस्त हाथापाई में कांस्टेबल डाउनिंग बुरी तरह घायल हो गया, जिसे उस जंगली ने बुरी तरह काट लिया था। हमें उम्मीद है कि जब कैदी को मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाएगा तो पुलिस उसका रिमांड ले लेगी और फिर अपराधी से पूछताछ करके सारे रहस्य का पर्दाफाश कर देगी। इसका मतलब हमें बेनेस से फौरन मिलना होगा, होम्स ने अपना हैट उठाते हुए कहा। हमें उसके निकलने से पहले ही उसे पकड़ना होगा।
हम तेज़ी के साथ गाँव की गलियों से गुजरते चले गए और जिसकी उम्मीद थी, इंस्पेक्टर बेनिस अपने निवास से निकल ही रहा था। आपने अखबार में देख ही लिया होगा, मिस्टर होम्स। वह हमारी ओर एक अखबार बढ़ाता हुआ बोला, हाँ इंस्पेक्टर, मैंने अखबार में देख लिया है, लेकिन अगर मैं तुम्हें एक दोस्ताना चेतावनी देना चाहूँ तो तुम बुरा तो नहीं मानोगे? चेतावनी कैसी मिस्टर होम्स? मैं इस केस का बड़ी गहराई के साथ अध्ययन कर रहा हूँ और मैं नहीं समझता कि तुम सही दिशा में जा रहे हो। मैं चाहता हूँ जब तक तुम्हें पक्का यकीन ना हो जाए तब तक तुम आगे कदम नहीं। आपकी सलाह के लिए शुक्रिया मिस्टर होम्स। वह होम्स को अपनी बात पूरी करने का अवसर दिए बिना ही बोल पड़ा, मैं तुम्हारे भले के लिए कह रहा हूँ ताकि बदनाम ना हो। हमें पहले ही तय हो चुका था कि हम अपने अपने ढंग से काम करेंगे। अपनी चमकती आँखों के साथ मुस्कुराता हुआ वह बोला, वही मैं कर रहा हूँ। फिर ठीक है, होम्स ने कहा, लेकिन बाद में मुझे दोष मत देना। दोष देने की कोई बात नहीं, मैं जानता हूँ आप मेरा भला सोच रहे हैं, लेकिन हर आदमी का अपना अपना तरीका होता है मिस्टर होम्स। आपका अपना तरीका है और शायद मेरा अपना एक खास तरीका है। फिर तो और कुछ कहने का कोई फ़ायदा नहीं। लेकिन मैं आपसे कुछ नहीं छुपा रहा। जिस अपराधी को हमने पकड़ा है वह एकदम जंगली और घोड़े की तरह ताकतवर है। शैतान किसी ताकत के साथ लड़ता है। उसने डाउनिंग का अंगूठा चबा डाला। अगर उस पर काबू न पा लिया होता तो वह शायद उसे काट कर ही खा जाता। वह इंग्लिश का एक भी शब्द नहीं बोल पाता, इसलिए हम उससे कुछ भी ना उगलवा सके। क्या तुम्हारे पास इस बात का कोई सबूत मौजूद है कि उसने ही अपने मालिक की हत्या की है? मैंने कहा ना मिस्टर होम्स कि हम दोनों का अपना अपना तरीका है और मैं अपने तरीके से काम कर रहा हूँ। हम दोनों के बीच यही तय हुआ था। होम्स ने अपने कंधों को झटका दिया और हम लोग वहाँ से चल दिए। अफसोस है कि मैं उसे रोक ना सका। चलते चलते वह बोला, वह नीचे गिरने के लिए हवा के घोड़े पर चढ़ रहा है। खैर, जैसा वह कह रहा है, हमें अपने अपने तरीकों से काम करना चाहिए, फिर देखते हैं नतीजा क्या निकलता है। लेकिन इस इंस्पेक्टर बेनेस में कोई बात ऐसी ज़रूर है जो मेरी समझ से बाहर है। उस कुर्सी पर बैठ जाओ वॉटसन। ये बात sherlock holmes ने तब कही जब हम सराय के अपने कमरे में पहुँच गए। मैं तुम्हें अब तक की सारी स्थिति बता देना चाहता हूँ, क्योंकि आज रात मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत है। मैं तुम्हें समझाता हूँ कि अब तक यह केस हमारे सामने किस तरह से खुलता चला गया, या यह कहना ज़्यादा बेहतर होगा कि कैसे बनता चला गया। शुरू शुरू में ये जितना आसान लग रहा था, उतनी ही हैरान करने वाली मुश्किलें इसमें पैदा होती चली गईं। अभी बीच की बहुत सी कड़ियाँ गायब हैं जिन्हें हमें तलाश करना है। वो पल भर के लिए रुका। हम वापस उस संदेश पर पहुँचते हैं जो गार्सिया को उसकी मौत की रात खाने की टेबल पर दिया गया था। हमें इंस्पेक्टर बेनिस के इस आइडिया को छोड़ना होगा कि उसके नौकर उसकी हत्या में शामिल थे।
इस बात का सबूत यह है कि गार्सिया ने खुद स्कॉट एक्सलेट्स को उस समय वहां उपस्थित रहने के लिए तैयार किया था, जिसका सिर्फ एक ही उद्देश्य हो सकता था, जिसका सिर्फ एक ही उद्देश्य हो सकता था कि उसे कोई चश्मदीद गवाह चाहिए था। इसका मतलब है कि वह खुद गार्सिया था, जिसका कोई खास उद्देश्य था और निश्चित रूप से कोई अपराधी मकसद था। उस रात जिसके चक्कर में वह मारा गया, मैंने उसके अपराधी मकसद की बात क्यों कही, जानते हो? क्योंकि किसी अपराधी को ही किसी चश्मदीद गवाह की जरूरत पड़ती है। अब सवाल उठता है कि उसकी जान कौन ले सकता है? जाहिर है कि वह आदमी जिसके खिलाफ वह कोई अपराध करने जा रहा है। यहाँ तक मैं समझता हूँ हम ठीक दिशा में जा रहे हैं। वह फिर रुका। अब हम गार्सिया के नौकरों के गायब होने के कारण को भी समझते हैं। वे दोनों उसके उस अनजाने अपराध के सहयोगी थे। अगर गार्सिया अपने काम को सफलतापूर्वक निपटा कर लौट आता तो उस इंग्लिश मेहमान की गवाही सारे संदेहों को दूर कर देती और सारा मामला ठीक ठाक रहता। लेकिन वह मामला, वैसे तुम उसे कोशिश भी कह सकते हो, कुछ ज़्यादा ही खतरनाक था। इसलिए यह भी तय किया गया कि अगर गार्सिया तय की गई समाज सीमा के भीतर लौटकर नहीं।
तो आगे की कहानी में क्या हुआ ये जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को हिट कीजिए ताकि आने वाले नए एपिसोड की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अंत तक सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।